नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
अनुराग कश्यप बॉलीवुड के एक पॉपुलर डायरेक्टर हैं। एक इंटरव्यू के दौरान अनुराग कश्यप ने चौंका देने वाला खुलासा किया। उन्होंने बताया कि नेटफ्लिक्स उनके एक प्रोजेक्ट मैक्सिमम सिटी को बनाने से पीछे हट गया था। वो दौर अनुराग कश्यप की जिंदगी का काफी मुश्किल दौर था। उस समय वे डिप्रेशन के शिकार हो गए थे। अनुराग ने आगे बताया कि परेशान होने के कारण वे बेहद ज्यादा शराब पीने लग गए थे। एक समय पर उन्हें शराब की लत भी लग गई थी। यहाँ तक कि अनुराग कश्यप को दो हार्ट अटैक भी आए। ऐसे में उनकी जिंदगी बदतर हो गई थी। उन्होंने कहा, ऐसा लग रहा था मानो मैं सब कुछ खो चुका हूँ। बता दें, मैक्सिमम सिटी राइटर सुकेतु मेहता की फेमस नॉवेल है। अनुराग कश्यप इसी नॉवेल पर आधारित वेब सीरीज बना रहे थे। इंटरव्यू के दौरान डायरेक्टर ने कहा, यह मेरी जिंदगी का अब तक का सबसे अच्छा काम था। मैंने इतना ईमानदार और महत्वपूर्ण काम कभी नहीं किया। ऐसे में वेब सीरीज तांडव पर मिले रिएक्शन के बाद नेटफ्लिक्स का मैक्सिमम सिटी से पीछे हट जाना अनुराग को अंदर से झकझोर कर रख दिया था। हालांकि नेटफ्लिक्स ने ऐसा करने पर कोई कारण नहीं दिया था। अनुराग को लगा या तो कहानी देश के पॉलिटिकल माहौल के लिए बहुत सेंसिटिव थी या नेटफ्लिक्स उनके साथ काम नहीं करना चाहता था। एक बातचीत के दौरान उन्होंने ये भी बताया कि लॉकडाउन की वजह से उनकी वेब सीरीज ऑलमोस्ट प्यार विद डीजे मोहब्बत की शूटिंग में देरी हो गई थी। इस वजह से वे काफी परेशान हो गए थे। यहाँ तक कि अनुराग नेगेटिव जोन में चले गए थे। ये वही समय था जब उनकी वेब सीरीज तांडव को भी ऑडियंस से कटाक्ष सुनने को मिल रहे थे। इतना ही नहीं, उनकी बेटी भी ट्रोलिंग का शिकार हुई थी। अनुराग ने सीएए के खिलाफ बात की, जिसकी वजह से उनकी बेटी आलिया को ट्रोल किया गया था। इतना सब कुछ एक साथ होने की वजह से वे अपनी लाइफ में डार्क फेज में चले गए थे। यहाँ तक कि उन्होंने ट्विटर छोड़ने की भी सोच ली थी। इन सब वजहों से अनुराग कश्यप को तीन बार रिहैब सेंटर भी जाना पड़ा था। परेशानियां इतनी बढ़ गई कि उन्हें हार्ट अटैक भी आया। ऐसे में अनुराग ने कुछ समय का ब्रेक लिया और अपनी हेल्थ पर फोकस किया था।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।